फाइनली दोस्तों ये आप लोगों के सामने खड़ी हुई है brand new Bajaj Pulsar 220F। दोस्तों काफ़ी दिनों से इस बाइक का वेट कर रहे थे कि भाई 220F आए, न्यू मॉडल 220F आए। फाइनली दोस्तों आप लोगों के सामने खड़ी हुई है brand new Bajaj Pulsar 220F। दोस्तों आज के इस वीडियो में इस बाइक का डिटेल रिव्यू करने वाले हैं, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। प्लस कंपनी ने इसमें क्या चेंजेस किया है, सारी चीज़ें आपको बताऊंगा। सो आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप इस बाइक के बारे में जानना चाहते हैं दोस्तों इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन में आप तक पहुँचते रह सकें एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सबसे पहले दोस्तों बात करना इस बाइक के अपडेट के बारे में, कंपनी ने इसमें क्या अपडेट किया है। दोस्तों 220F में आपको ये नया 220 का ग्राफिक देखने को मिल रहा है। पहले ऐसा कुछ नहीं आता था, कंपनी ने इसे हाईलाइट कर दिया। प्लस अब आपको फाइनली इस बाइक में फुली जो Digital Meter है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। जी हाँ, कंपनी ने जो Digital Meter है वो भी इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। बस उसके अलावा यहाँ पे कोई भी खास खास चेंज नहीं है। ठीक, बात करें इसके प्राइस के बारे में दोस्तों 220F last time ex showroom price आती थी लगभग one lakh thirty seven thousand, एक लाख सैंतीस हज़ार रुपये आपको ये लास्ट टाइम एक्स शोरूम प्राइस आती थी। बट अब अपडेट आया है तो जाहिर सी बात है प्राइस भी बढ़ेगा। दोस्तों अब ये बाइक आपको एक्स शोरूम प्राइस आएगी लगभग वन लाख फोर्टी थाउजेंड, एक लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास की अब आपको ये एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलेगी। जाहिर सी बात है भाई अपडेट आया है तो कंपनी प्राइस तो बढ़ाएगी बढ़ाएगी, तो इतना जो प्राइस है कंपनी ने इसका बढ़ाया हुआ है लगभग। ठीक, चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के रिव्यू में। सबसे पहले दोस्तों मैं इसकी की ऑन करता हूँ। दोस्तों जैसे ही मैं इसकी की ऑन करूँगा आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको बाइक में एल जो है नॉर्मल पार्किंग जो लैंप है वो आपको देखने को मिलती है, जो कि हेलोजन है, जो कि बहुत ही प्रीमियम और बहुत अच्छी लगती है। ठीक, एलईडी डीआरएल लाइट अगर कंपनी यहाँ पे ऑफर कर दे इस डिज़ाइन में तो ये और भी बेहतर लगेगी। मेन लाइट में दोस्तों यहाँ पे आपको डुअल लाइट देखने को मिलती है। एक देखिए, एक हेलोजन प्रोजेक्टर और एक नॉर्मल हेलोजन लाइट है। मैं आपको पास मार के दिखाता हूँ। यू कैन सी एक हेलोजन है, ये हेलोजन प्रोजेक्टर है। इस लाइट की एलिमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी वो आपको बहुत अच्छी मिलेगी। आई डोंट थिंक आपको यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाने की ज़रूरत है। जो टर्न सिंगल लैम्प है वो आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिल जाते हैं। ठीक दोस्तों बात करें इसके फ्रंट सस्पेंशन के बारे में। फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको जो सस्पेंशन मिलता है आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलेंगे। सस्पेंशन की जो क्वालिटी है वो भी आपको यहाँ पे बहुत बेहतर देखने को मिलेगी। जो टायर साइज़ है फ्रंट में आपको नाइन्टी नाइन्टी नब्बे नब्बे का जो टायर साइज़ है वो आपको बाइक पे फ्रंट में देखने को मिल जाता है। बात करें इस बाइक की ब्रेकिंग के बारे में। ब्रेकिंग में दोस्तों इस बाइक में आपको स्पेशल फीचर में single channel anti lock braking system देखने को मिलेगा। जो एबीएस है जो कि सिंगल चैनल एबीएस आपको बाइक में मिलता है। अगर बात करें प्लेट साइज़ के बारे में तो फ्रंट में इस बाइक में आपको टू एटी, दो सौ अस्सी एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज़ है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है। चलिए बात कर लें इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। उससे पहले हम बात करेंगे इससे नए मीटर के बारे में। सबसे पहले आप की देख लीजिए, स्टेप का की जो है कंपनी ने यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों, ऐसे की जो कि बहुत अच्छी लगती है।
दोस्तों स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको फुली जो Digital Meter है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर है वो आपको देखने को मिलेंगे। जैसे सबसे पहले ये टेकोमीटर है जिसे आरपीएम मीटर कहते हैं, ठीक। यहाँ पे आपको टाइमर देखने को मिलता है, ठीक है, देख पा रहे हैं आप टाइम है। यहाँ पे आपको फ्यूल इंडिकेटर देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको देख पा रहे हैं फ्यूल इंडिकेटर है ये। ये ओडोमीटर है दोस्तों, ये आपका, ठीक। यहाँ पे आपको रिफिल दिखा रहा है, इसमें आपको नेविगेशन भी मिलेगा और इसमें आपको जो बीटी यानी कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी आपको मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे आपको refuel, set, clock, exit, Bluetooth, ये सारे फीचर आपको बाइक मिलेंगे। Distance to empty indicator, average fuel economic indicator, ये सारे फीचर जो है कंपनी ने यहाँ पे इसमें दिया हुआ है। मतलब फीचर वाइज भी बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई है, कंपनी ने जो है काफ़ी सारे फीचर इस बाइक में दिए हुए हैं, ठीक। यहाँ से आप इसे देखिए क्लॉक भी जो है सेट कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो, ठीक। और यहाँ पे आपको फाइनली अब एक चार्जिंग पॉइंट का भी ऑप्शन मिल जाता है। स्विचेस में ये पास स्विच है, ये टर्न सिग्नल लैम्प है, ये हॉर्न है, यहाँ पे इंजन के स्विच प्लस एक सेल्फ स्विच आपको बाइक में मिल जाता है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। नया मीटर आप लोगों ने देखा दोस्तों, इंजन टाइप में इस बाइक में आपको 220 सीसी का और 220 सीसी का oil cooled twin spark plug D T S I F I engine आपको बाइक में मिलता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में, ये मैक्सिमम पावर में 20.4 का पी एस पावर जनरेट करती है एंड मैक्सिमम टॉर्क में 18.55 का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। दोस्तों ये जितनी पावर है ना भाई, ये एन एच टू हंड्रेड एक लिक्विड कूलिंग इंजन है बट उसको पूरा टक्कर देती है, इतना परफॉर्मेंस आपको इस बाइक में मिलेगा। दोस्तों इसकी जो बोर साइज़ है वो सिक्सटी सेवन एम एम है, स्ट्रोक साइज sixty two point four M M है। कूलिंग सिस्टम में ऑयल कूलिंग इंजन मिलता है, फ्यूल सिस्टम में एफ आई मिलता है जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। दोस्तों ये बाइक नॉर्मल पाँच गियर के साथ में आएगी, प्लस इसमें आपको नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट जो क्लच है वो आपको बाइक में मिलेगा। प्लस जो इंजन में जो वॉल्व है वो आपको यहाँ पे टू वॉल्व मिलता है। ध्यान रखिए इसमें आपको फोर वी जो इंजन है वो कंपनी ने ऑफर नहीं किया है। तो ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन, ठीक, जो कि बाइक अच्छा भी है और थोड़ी सी अपग्रेड की लेकिन ज़रूरत है इस बाइक में। चलिए बात करें इसके माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों ये बाइक मिनिमम आपको लगभग फोर्टी के आसपास का माइलेज निकाल कर दे देती है। डिपेंड करता है आपके राइडिंग स्किल पे, हर किसी के राइड करने का तरीका अलग होता है, बट फिर भी फोर्टी का माइलेज दे देगी। जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग दस सेकंड के आसपास के लगेंगे। इसकी जो टॉप स्पीड है वो आपको लगभग वन थर्टी फाइव से वन फोर्टी किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो आपको इस बाइक की देखने को मिल जाती है, यानी कि जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है वो भी आपको बाइक में बहुत अच्छा मिल जाएगा, ठीक। अब आते हैं दोस्तों इस बाइक के रियर प्रोफाइल में। सबसे पहले आप इसकी टेल लाइट देखिए। टेल लाइट यहाँ पे आपको एलईडी मिल रहा है, कंपनी ने एलईडी टेल लाइट दिया जो कि बहुत ही अच्छा लगता है। टनल सिंगल लैम्प आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिल जाता है। दोस्तों रियर में इस बाइक में आपको वन ट्वेंटी एटी के टायर साइज देखने को मिलेंगे। रियर में इस बाइक में आपको दो सौ बीस एम एम के आस दो सौ तीस एम एम के आसपास की जो डिस्क प्लेट है आपको रियर में मिलता है। प्लस ये बाइक का जो एग्जॉस्ट है वो भी बहुत अच्छा है, कंपनी ने काफ़ी अच्छा एग्जॉस्ट दिया है। रियर में आपको बाइक में जो टीन शॉक एब्जॉर्बर है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। देख पा रहे टीन शॉक एब्जॉर्बर कंपनी ने यहाँ पे दिया हुआ है। सस्पेंशन की जो क्वालिटी वो भी आपको बाइक में बहुत अच्छी मिलेगी। प्लस यहाँ पे आपको टू ट्वेंटी एफ की बैचिंग मिल जाती है।
बात कर लें इस बाइक के डायमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों इस बाइक की जो सीट हेड है वो 795 mm है। आपकी हेड अराउंड 5.2 ऊपर है तो आप कंफर्टेबल राइड कर सकते हैं। बाइक की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 165 mm का। बाइक का जो व्हील बेस है दोस्तों वो लगभग 1350 mm का। कर्व वेट 160 kg का। फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको 15 से 16 लीटर के आसपास की मिल जाती है। सो दोस्तों brand new 220F new blue with new digital meter नया ग्राफिक के साथ में बाइक कैसे लगी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।